हेलो फ्रेंड्स, मैं शालिनी। फ्रेंड्स, आपने बहुत तरह की खीर खाई होंगी, जैसे सेवई की, गुड़ की, ड्राई फ्रूट्स की, चावल की। चावल की खीर को आज हम बिल्कुल अलग तरीके से बनाने जा रहे हैं। तो आज हम बनाएंगे Caramalized rice kheer. इसका टेस्ट थोड़ा सा डिफरेंट होता है यदि आप कुछ अलग सा खाना पसंद करते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले खीर में डालने के लिए कुछ ड्राई फ्रूट्स भून लेते हैं। ड्राई फ्रूट्स जो आपको पसंद हो, जैसे मैंने यहाँ पर काजू, किशमिश, बादाम लिए हैं। कम आंच पर इन्हें भून लिया है। 2 चम्मच घी डालकर प्लेट में निकाल लिया है। अब ले लीजिए 1.5 लीटर दूध। आज जो हम खीर बनाकर तैयार करेंगे वो 6 से 7 सदस्यों के लिए है। तो इसे गैस पर रख देते हैं। तेज़ आंच पर इसमें एक उबाल ले लेते हैं। उबाल आ गया है, गैस को बंद कर दीजिए और इस दूध को दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर दीजिए। दूसरे बर्तन में मैंने इसलिए ट्रांसफ़र किया है क्योंकि ये जो पैकेट वाला दूध होता है तली में चिपक जाता है। यदि डायरेक्ट इसमें चावल डालकर खीर बनाई जाए तो चावल तली में चिपक जाता है और खीर जलने की इसमें बदबू आनी शुरू हो जाती है। तो सबसे पहले हम इसमें चावल डालेंगे। चावल मैंने यहाँ पर किनकी वाला चावल लिया है, जो टुकड़े वाला चावल आता है ना, वो लिया है। सेला या बासमती चावल का इस्तेमाल करें क्योंकि इसकी जो खुशबू होती है काफ़ी अच्छी होती है। तो इसे 2-3 बार साफ़ पानी से धो लीजिए, फिर इसे दूध में डाल दीजिए। ये मैंने 2 करछुल चावल लिए हैं। 1.5 लीटर दूध में 2 करछुल चावल डालें। अब इसे गैस पर रख देते हैं। तो तेज़ आंच पर सबसे पहले हम एक उबाल ले लेंगे लगातार चलाते हुए। उबाल आ गई है, गैस को कम कर दिया है और कम आंच पर अब इसे 5 से 10 मिनट पकाइए। 5 से 10 मिनट बाद आप देखेंगे चावल थोड़ा सा फूल गया है। तो इसी बीच अपने ड्राई फ्रूट्स डाल दीजिए। अब इसे कम आंच पर पकने देते हैं और बीच-बीच में इसे चलाते भी रहेंगे। जब ये थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी तो इसका मतलब खीर बनकर तैयार है। तो जब तक हमारी ये पक रही है तब तक हम कैरेमल बनाकर तैयार कर लेते हैं। 1 कप चीनी को कम आंच पर मैंने रख दिया है पैन में और इसे शुरू में हिलाएंगे नहीं। चीनी अच्छे से कैरेमलाइज्ड हो जाए इसके लिए आप आंच से पैन को थोड़ा ऊंचा उठाकर रखें। धीरे धीरे चीनी डिज़ोल्व होना शुरू हो जाएगी और कुछ ही देर में कैरेमल बन जाएगा। तो कैरेमल तैयार है। धीरे धीरे कर कर इसे खीर में डालिए क्योंकि एकदम से डालेंगे तो ये गर्म होती है काफ़ी, इसलिए दूध एकदम से ऊपर आ जाएगा। कैरेमल डालने के बाद आंच को बंद कर दीजिए और सर्व कीजिए। लास्ट की वीडियो में आपको नहीं दिखा पाई हूँ क्योंकि कुछ कारण से डिलीट हो गई थी, तो ज़रूर से बना के एंजॉय कीजिए फ्रेंड्स। इसी तरह नई रेसिपी में आपके साथ फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।